राम जन भूमी में विराजमान राम लल्ला जो तंबू में बैटे हैं उनको मिली एक और तारीख जी हाँ आयोध्या केस में अगली सुनवाई 29 जनवरी को होगी सुप्रीम कोट की नई बेंच आयोध्या केस की सुनवाई करेगी आज सुनवाई के दोरान मुस्लिम पक्ष के वकील राजीव धवन ने जस्टिस यूईू ललित के बेंच में होने पर ये टिपने की कि वो 1994 में इसी मामले में वकील रहे हैं वो भी कल्यान सिंग वाले मामले में जिसके बाद जस्टिस यूईू ललित ने खुद को बेंच से अलग कर लिया अब चीप जस्टिस रंजन गुगोई अयोध्या केस पर नहीं बेंच बनाएंगे और समवेदानिक पीठ ही अयोध्या केस की सुनवाई करेगा जो है और जो है वो अपने हसाब से जो भी हो उन्होंने अब्जेक्शिन किया है बेंच के कॉम्पोजिशन के जिसमें मैटर एडजन लेकिन आज ये सुनवाई के दौरान राजीव दहवान नहीं ये भी कहा था कि वो उन्होंने सीधे तोर पर नहीं कहा कि यूईू ललित सीधे तोर पर नहीं कहा पर उन्होंने वह पॉइंट आउट किया जिसमें जस्टिस ललित ने कहा कि मैं इस मामले को फटर नहीं सुनुए जो ट्रांसलेशन अभी पेंडिंग उसको क्या मतलब है यह जो क्या मतलब है क्यों कि 15 ट्रेक में सील्ड रिकॉर्ट है तो खुद करना चाहती कि क्या ट्रांसलेशन हुआ कि कर नहीं कि सरकार का है को रिम् selbst पर इन्हीं करते भी करेगा जाहें जो वकील हो चाहें बहुत लोगों को माना पड़े यह संविदानी बात है या तो धर्माचारियों से मेरा अग्रह होगा कि जीएंगे तो राम का मंदिर बनना चाहिए अब नहीं तो अब जीएंगे नहीं उसके लिए सीने पर गोली खाने को त्यार है जो ये पार्टी ने वादा किया पीछे हट गई अब इस पार्टी से मेरा अग्रह है कि तुम मंदिर नहीं बना सकते तो गोली चलवाने को त्यार हो जाओ आर्थी जन्ता पार्टी के इस सासन में मुझे जेल भेजा गया मुझे देश द्रोह की दफा लगाई गई मुझे उससे गम नहीं है मुझे सूली पर चढ़ा दो लेकिर राम लला अब टाट में नहीं रहेंगे और जो राम लला को टाट में रहेगा और राम लला के नाम पर जो ठाट में आया है उसके ठाट को हम लोग अब नहीं देखेंगे कमाल है भंगवान श्री राम की माया ऐसा ही कहते हैं जो राम चाहेंगे वही होगा क्या राम चाहते हैं कि वो तंबू में ही बने रहे राम जन भूमी में कि या यह सियासत ऐसे ताव पिछ खेल रही है कि उन्हें तंबू से बाहर ही नी निकाला जा रहा है। नहीं तो बड़ी स्पोठक स्थिति बनती जा रही है। पूरे दीश के अंदर, हर वर्गों के अंदर, हर लोगों के अंदर, यह कई चीज है कि राम मंदिर का निर्मान करो। राम मंदिर का निर्मान हो इसके लिए बहुत सारे लोग जुटे हुई हैं। केपिता केशब चंत्रगोगुई कॉंगरेस के थे इसलिए उनके रहते इसमसले का हल नहीं हो सकता प्रभावित हो सकता है तो मेरा कहना है कि केशव चंद गगोई के बेटें हैं माननी जज महोदे गगोई जी उनको भी अपना नाम वापस ले लेना चाहिए कि मैं इस उनुबाई में नहीं होगा मेरा कहना यह साओ करुण हिंदू की भाबनाओं को कुछलने का खड़ेंत कां दुशियंत नागर हमारे साथ खाड़ा में उतर चुके हैं अनुराग भतोरिया समाजवादी पार्टी से हमारे साथ जुड़ रहे हैं लखना उसे लेकिन सबसे पहले जाएंगे आयुद्या से अजीत सिंग और सुप्रीम कोर्ट से एतशाम खान की तरफ एतशाम खान ये कि चुनाव से पहले मंदिर का मसला तो हल होता नहीं दिखरा कम से कम कोर्ट में सुप्रीम कोर्ट के काम करने का अपना अलग तरीका होता है ये बात आपने जो उठाई ये बहुत जायज है और हम लोग भी ये सोच रहे थे कि जब इस बेंच का गठन हो रहा था उस वस्त जस्टिस यूजू ललित को ये बात पता होगी और चुकि ये एक ट्रेडिशन सुप्रीम कोर्ट में कि अगर किसी मामले में आप वकील रहे हैं तो जज नहीं रह सकते हैं उससे जुड़े किसी भी मामले में तो जब ये बात उठाई गई आज बेंच के सामने तो उस वक्त मुख्य ने आए धी जस्टिस रंजन गोगोई ने ये देखा और जो इशारो यू यू ललित और जस्टिस बोब्डे ने आपस में कुछ बात चीत की और उसी वक्त उन्होंने इशारों में ये बता दिया कि वो इस मामले में कि आपने आपको अलग कर रहे हैं और उन्होंने खुद जोर से ये बात कही कि हां असलम भूरे के मामले में वो वकील थे तो ये एक नयाएक प्रक्रिया है उसके तहत ये सारी चीजें हुई है लेकि नयाएक प्रक्रिया तो कहा जाता है तेशाम लेकिन दो-तीन सवाल जो सामाने जन है वो ये नहीं पूछेंगे कि जब इस बेंच का गठन किया गया तब जो जस्टिस थे उन्होंने क्यों नहीं का क कहीं न कहीं वो किसी इनका एक सिरा राम मंदिर के इस विवाद से जुड़ा हुआ है तो शायद ये आपत्ती उठाई जा सकती है फिर दूसरी बात अगर इस बेंच का गठन हुआ है तो जस्टिस यूई ललित ने अपने कारेकाल में कितने सारे फैसले लिये हैं तो क्यों राजीव धन वो धवन को जरूरत पड़ी कि ये सवाल उठाया जाए क्या ये फिर से ये नहीं कहा जायेगा कि जान बूच कर विशे को टालने की ये साजिश है तक एक पक्ष को ये लग सकता है जरूर के जान बूच कर टालने की कोशिश की जा रही है और ये बात भी लोगों को के सवाल जहन में ये सवाल आ रहा है कि जस्टिस रंजन गोगोई ने जब इस बेंच का गठन किया तो ये सारी चीज़े उनको भी देख लेनी चाहिए थ इसको खुद वो बात याद थी कि वो अपियर हुए थे क्योंकि जब ये मुद्दा उठाया गया राजीव धवन की तरफ से तो उन्होंने खुद बात कही जस्टिस यू लल इतने के असलम भूरे केस तो यानि कि उनको भी ये चीज़े याद थी तो अब ये सवाल जरूर है कि और ये समझ नहीं आ रहा कि इतना अहम मुद्दा है जिसको लोग चाहते हैं कि जल से जल इसका निप्टा रहा हो तो एक के बाद एक किसी वजह से ये मामला टलता जा रहा है तो अब मुखे नया धीश को भी ये सारी चीज़े सोचनी होंगी कि किसी और वजह से अब कम से कम ये मामला ना टले इससे पहले कि हम बहस में बिढ़ें आपस में इस अजीट सिंग की और रूख करना चाहूंगा अयोध्या में क्या मातम चाया हुआ है अध्या वासी क्या कह रहे हैं बिल्कुल आनंद अगर आयोध्या की बात करें तो आयोध्या के संथ सबसे ज़्यादा नाराज और उन्होंने सरकार तक को अल्टिमेटम दे दिया और कहा कि अब संथों की जेतावनी है कि जोर राम लला टाट में है और नेता ठाट में है यानि सीधा प्रहार है भी जेपी क करने बात दूत है और संतों को भी नहीं आप देश सकते हैं जितने हिंदू जंमानस है सब को कश्ट और पीड़ा है क्योंकि सब चाहते हैं कि हमारे आराध धेराम लला जो आटेंट में हैं वो टेंट से बाहर होकर उनका भभेर्हार मंदिर बनें अगला कदम क्या होगा अ और युवाओं को जगाएंगे, हिंदू समाज को जागनित करके जल्द से जल्द भबेराम मंदिर बनाया जाएगा। अलग जगाएंगे, हिंदू जनमानस को एक करेंगे, और ताकत के भल पे अब मंदिर का निर्मान होगा, अब कोड को उपर से रांडिती बेक्षिकी की उपर से भरोसा खतम हो गया है। नहीं करेंगे, राम लला को तंबू में नहीं रहने देंगे। यानि आज जो तारीक पर तारीक पड़े उसको लेकर खासा संत कोट और सरकार दोनों से नाराज हैं कि वो बिल नहीं ला रहे हैं। बिलकुल और ये नाराजगी कहीं न कहीं जायज है, भले ही उनकी मांग जायज हो ना हो, भले ही वो तो ये चाहते हैं कि कोट इस बात कब निवारन करे और जो सरकार ने इनको वादा किया था और जो उनसे उम्मीद है उस पर खरे उतरें। लेकिन रोई चैल सबसे बड़ी बात ये है, यहां पर आप फस रहे हैं कि रामलला टाट में, नेता भाय ठाट में, आप फस रहे हैं यहां। हम क्या करें, हम से तो ना हो सका, हम क्या करें, हम से तो ना हो सका, यही कहते हैं। हम से जान में ले, ताकि और यह टले ना, आप में से किसी ने कहा है। देखी यह सब तो Chief Justice को देखना था, Chief Justice आपको देखना चाहिए था इस सारी चीज़े, लेकिन यह सबसे महत पूर बात है कि Justice Delayed में जस्टिस दिनाइड तो यह जब कब तक इंतिजार करते रहेंगे यह बड़ी बात है और लगातार जिस तरीके सबसे बड़ी बात है कॉंग्रेस जो आज सफल फिर से हो गई है जिस तरीके राजीर धहुन यानि कि आप खुद मान रहे हैं कि कॉंग्रेस सफल हो गई और भाजपार रिफल हो गई नहीं देखे यहां पर हिंदू समाज है कॉंग्रेस जो एक तरफ खड़ी है राजी पहले कपिल होली और इतना ही नहीं देखे सबसे बड़ी बात है मैं आपको यहां दिनीमी चाहता हूँ कि किसीने भी कहा कि यह जो पाई जच का जो गठन हुआ है इस पर आपधी हो चाहिए itel रहे है कि यह संग्यानमे लाहें जो संग्यार करे बिखाब हो गाiri ने देखर सहाऊ है कि विनास काले विपरीत बुद्धी जब किसी का विनास नजदीक आता है तो उन लोगों की बुद्धी ब्रंग हो जाती है आड़ पताल इधर उधर की गाने लगते हैं कुछ कुछ बोलने लगते हैं इनको मैं बताना चाहता हूं हरी सालवे जी हिंदू पक्ष की तरफ से व अधर जिस अधर ब्रंगाओं पना ब्रव्यस पांटि दौन देखि कमने लगते क। काँगा अगाड़ा में आपसे एक बाद काँगा राम मंदिर के मसले में जहां जहां वो धाचा तोड़ा गया उसमें जिन्हों ने धाचा तोड़ा उनको आज तक सजा नहीं मिली वो एक बात उस पर भी मैं सवाल उठागा हूँ मैं पूछता हूँ कि जस्टिस वाबी डिल पज़ घगा उता कोंगरेसपाटी ने आज तक कभी सामने से आकर यह नहीं कगा कि हम भी चाहते हैं कि कोट जल से जल इसका फैसला करें क्यों कॉंगरेसपाटी की तरफ से जो कंग्रेस के वकता है वो कोट में खड़े होकर इसको टालने की साजिश रचते रहते हैं दुश कुछ पंदी था आप अधनी की तोगल और पन्दी का दिए का कर दो है। को जख तोड़ा सा कर दो है य। अधना था प्रदो दो पी उसके अधनी सब्सक्राइब किसान आत्मत्या करें तो गोलिया अपने सिर्वाइं थी देखे मैं आपने एक बात कहूं मैं एक बात कहूं हिंदी पिच्चरों में बहुत फेमस डायलॉग था कि करन अर्जुन का बाएंगे करन अर्जुन भी 25 साल के बाद आ गये पर ये राम लल्ला और मंदिर वही जा रहा है उसके बाद कुछ कर नहीं पाएंगे आपकी कामलिया आप इने सक्षम है इतना बनाम और मैंगेट होने के बावजुन है आप लोगों देखे देखे आप पर आरोफ है रोहिचेंट मैं कहा रहा हूं जब आप पर आरोफ है यानि भार्तिये जंता पार्टी पर आप राम को भूल रहाँ है, आप पर आरोब है, इह मोध भूल याया है, आप राम से सब्सक्राइब। अनुराग बनोरिया, आप लखनाओं में बात सुन रहे हैं, क्या ये प्रश्ट पूछना गलत है, क्यों रुखे, क्यों राम मंदिर के मामले में हर कोई, हर लेवल पर, हर जगे पर सियासत कर रहा है. अनुराग जी, मेरा कोश्टन समझ में आया, इतनी हलने बोला में, मेरा कोश्टन सिंपल है, कि राम मंदिर के मसले में हर कोई, हर लेवल पर, हर जगे, इसको टालने की कोशिश क्यों करता है, इस पर सियासत करने की कोशिश क्यों करता है, आज तक किसी पॉलिटिकल पार्टी ने डंके की चोट पर इस मसले को सुलजाने का माद्दा नहीं उठाया कम से कम इसका इसका बिड़ा नहीं उठाया क्यों कि एक चीज तो आपको माननी पड़ेगी यह हमारा लोक्तन्त बहुत मजबूत है और लोक्तन्त समिधान और नयायपालका को हम लोग मानते हैं समिधान इसका नहीं पड़ेगा समिधान और नयायपालका को नहीं मानोगे तो क्या हम इसको पाक्ष्टन अफगानिस्थान बना दें समिधान नयायपालका कि बज़े इस इतना बड़ा मजबूत लोक्तन्त इस देश के अंदर चल रहा है सब को अपनी बात कहने का आधिकार है हम पूरा विश्वास रखते हैं प्रधान मंत्री जी नहीं नहीं पालिका में विश्वास जताया मुझे लगता है कि हम इतनी बहुत से अच्छा हम नहीं पालिका में आश्था रखें विश्वास रखें ना जाने कितने ऐसे केसे जिसे हमें हम सहमत हो सकते नहीं सहमत होते प्रभावित करना कैसे हो गया करनाटक के चुनाओं के वाख अभिशेद मनु सिंग्वी ने देर रात तीन बजे जब कोट का दर्वाजा खटकटा आया तब किसी ने यह नहीं कहा कि कोट पर दबाव डाला जा रहा है तब तो यह कहा जा रहा था कि डेमोक्रसी को बचाने के लिए आपने कोट का किनी है तो यह मैं कह रहा हूँ कि यहां पर और आज किस ने यह का है है शैनारक के लिए को बैटिय है नाँ आप अधियाए तो आधी दवाभी दुब कर दो आव लोग गर्कारी ने पनिना पर किक इनना अजीद सिंग और एक एक सवाल और अजीद सिंग एक बात बताईए क्या आपको ग्राउंड पे सेंटिमेंट नहीं लग रहा है कि क्या ये पहले नहीं पता हो सकता था कितनी बार किस-किस बहाने से टालते रहेगी कोट इस फैसले को और क्यों जो सरकार है वो इस पर कोई कड़ारुक प्यूनिह ले रही है सीध़ा पुजीशन क्यों नहीं ले रही है बिकुल आनंद आपने सही सवाल किया काके सरकार इस पर सीधा पोजिशन क्यों ने ले अपना रुख साप क्यों ने करिया हला कि पदान मंतिर ने कह दिया कि हम अध्यादियत नहीं लाएंगे संत इन राजनितिक दलों से कुछ सवाल करना चाते हैं । नहीं करते हैं लेकिन लेकिन यही अध्या भूमी है जहाँ पे उन्होंने खून की नदी बहा दी थी, यहाँ पर इसी सर्क पे लोग चिला रहे थे, जब कि वो बाबरी महजी तोड़ने के लिए कोई हिंदु जर्माना जा नहीं रहा था, फिर भी उन्होंने फाइदा लिया, बीजेपी के जो प्रभक्ता वहाँ बैटे हैं, र कोट के आधार पर, साच के आधार पर हम राम जर्म भूम मंदिर का निर्मान कराएगे, और कोट चाहेगी तब होगा, सुद रूप से आप रानितिक दल के लोग, राम जर्म भूम के नाम पर हिंदुत को भरगला कर आप फाइदा लिया, किसी ने मुसलमान को डरा कर अपन बंद करो, और साब साब सब्दों में यह बता दो, अगर आपको राजनीत करनी है, तो अगर राम जर्म भूम मंदिर के पच्च में हो, तो अपने मेनुफेश्टों से, अगर नहीं बनवाना चाहते हो, मेनुफेश्टों से निकाल दो, और अनुराग भदवरिया जी, अगर आप मंदिर नहीं बनाते हैं, तो मेने फेश्टों से मंदिर मुद्दा हटा दो, और समाजवादी पार्टी से भी इनका सवाल है, क्या नेता इस बात का जवाब दे पाएंगे, कि नेता ठाट में हैं, और राम लला ठाट में, इसका जवाब संद चाहते हैं, आनंद जी अजीत, तो नेता से ही पूछते हैं, सबसे पहले अनुराग भडोरिया से पूछते हैं, कि वो जवाब दे, फिर रोईचेल जवाब दे बिलकुल अनुराग हलो, जी देखिए मैंने आपको पहली बता दिया, कि हम समिधान नियाई पालका पे विश्वास रखने वाले लोग हैं, लोगतंत पे अकी रखते हैं, जो नियाई पालका आदेश देगा, वो हम आदेश मानेंगे, इससे ज़्यादा मैं क्या कह सकता हूँ, आप भी जानते अची तरह है कि नयाई पालका का सामनान अगर हम लोग नहीं करेंगे, तो देश कहां चला जाएगा, जो बता दिया, आप से आपका व्यक्तिकत मत पूछना है, यानि कि आद समाजवादी पार्टी का मत पूछना है, कि क्या आप वहां राम मंदिर चाहते हैं, कि नहीं चा संथ क्या पूछ रहे हैं, मुझे नहीं मतलब मैं कह रहा हूँ, सुप्रीम कोर्ट जो कहेंगे, हम तो हमारा खुद के हमारी खुद को कोई मत नहीं है, एक तशाब अभी आप तरह बार लाएग सिगे, रोई चैल जवाब दीजे, रोई चैल अनुमान गड़ी के संथ का ज संथ क्या रहे हैं, उसमें से संविधानिक तौर पे से हटा दीजे, जब तक कोट फैसला लेनी लगा, मंदिर नहीं बनेगा, लिख दीजे आपके मैनिफेस्टों में, नहीं तो मैनिफेस्टों से मंदिर को ही हटा दीजे, कहा है आपको आज, अनुमान गड़ी के संथ ने कहा है, विल्कुल देखे संथ का जो है, जो भी बात है, सराको पर है, लेकिन करेंगे कुछ नहीं, अरे सुनतो लिजे, क्या बास आए, समझा पढ़ेगा कि कॉंग्रेस पार्टी जो है, वो लगा अब 29 तारीक को, 29 तारीक को क्या फिर एक तारीक मिलेगी, क्या आप चीफ जस्तिस रंजन गोगोई से हम ये इमीद कर सकते हैं, कि जो भी बेंच का अब कठन होगा, उस पर कोई सवाल नहीं उठाये जाएंगे, क्योंकि कल तो कुछ ये कह रहे थे, कि बेंच में कोई मुस अब क्या आपकी बार जब बेंच का गठन होगा और 29 तारीक को, क्या चीफ जस्तिस रंग्जन को कोई कुछ कहेंगे, कि इस बेंच पर कोई सवाल नहीं उठाये जाएगा, अब जो होगा ये बेंच फैसला करेगी लेकि बेंच पर कोई सवाल उठे, इसकी गुंजाइश कम है, लेकिन कोई सवाल ना उठे, ये नहीं कहा जा सकता, क्योंकि बहुत सारे और भी पेचीदा मसले है, जो अगली तारीक को आएंगे, और जो आप बार बार तारीक पर तारीक की बात कह रहें तो हो सकता, आप य परदाश्त करनी पड़ेगी और इस तरह से ये मामला चलेगा, ऐसा मेरा अनुमान है, जे, एतशाम धन्यवाद, अगर ये तारीक पर तारीक चलने वाला है, रोई चहल, तो फिर मंदिर आपके लिए मसला बनने वाला है 2019 में, मैं आपको साफ कह देता हूँ, मैं किसी के प इस पास के साथ भी दिया था कि मंदिर आप बनाएंगे, तो अगर आप भी पनाएंगे, तो आप अपना पूजिशन क्लियर कर दीजे, आप कह दीजिए कि मंदिर हमारे लिए मुद्दा ही ने, मंदिर मैने प्यस्तो ही नहीं, बारती जिनता पार्टी का च्राइब है, इस आप कॉंग्रेस कंग्रीस कंग्रेस कंग्रेस करेंगे न, उतना मैं आप से एक ही सवाल पूछूँगा, तो आप ये मान लीजिए कि भाजपा मंदिर नहीं बना सकती, जो करेगी Congress ही करेगी। प्रतिश्ट कोटा के लिए आपने दो दिन में सम्विधान बदल दिया और आपने बिल पास करा दिया यार राम मंदिर के लिए आप सुनुआ इक टाइम पर नहीं करा सकते हैं। प्रतिश्ट के लिए आपने दिवाली अपने बाति में अपने दिवाली अपने दिवाली अपने दिवाली अपने तो राहूल गांदी को नहीं करें। शाप हो जाएए ऋसके देरा हुए। खंण ररे चाहिए जब जब सवाल मंतिर का उता आप विशह दूसरा उठा जब जब आप विशह को बर्गलाने की कोशिश करेंगे और जिससे भटकाने की कोशिश करेंगे तक मैं आपसे क्या है कि देखिए आप फस रहे हैं मंदिर के मान पर प्रेशर बन रहा है कि या तो आप कशी कीजिए कि यह सुनवाई जल से जल वोट रहा जल से जल ले फिर आप दूसरे समयधानिक दाएं आप पर सामने आके कहिए देखिए हम वाफी चाहते हैं हम काण पकड़ते हैं लेकिन एक बात है एक बात है एक बात मैं आपसे कहूंगा एक और बात मैं आपसे कहूंगा दुश्यन नागर कि कॉंग्रेस पार्टी के अध्यक्ष आपने जनेयू को चमकाए ना अपने गोतर को दोराएं जब तक वो ये नहीं कहते हैं कि हम चाहते हैं वाराम मंदिर बने दुशियन नागर मैं आपसे चाहूँगा कि आप एक पॉजिशन लीजिए कि कॉंग्रेस पार्टी चाहती क्या है कि अपने आपको चुमकाए और आपने आपको राम भग शिफबक बताना बहुत आसान है लेकिन पर पूजिशन लेना बहुत मुश्किल है ये पूजिशन चाहिए हमको क्यों हम चाहते हैं कि कॉंग्रेस पार्टी क्या करेग। आप बैठिए आप बैठिए जवाब नहीं है। प्रहिए में ऊसरी में किसी के पक्समें नहीं हो हैं राजनीती कर रहा है तेखे बीजेपी से सवाल ये है कि आपने हमेशा का आये कि हम मंदिर हमी आएंगे हमी मंन्दिर बनाएंगे लेकिन तारीक नहीं बताए है और सिर्फ तारीक नहीं बताएंगे लिए उस्तारीक का आफिसान गर्णिस सो फ्रावार निकालेजी संके दोनों इंग्रेजी और हिंडी के अखबार निकाल लीजिए क्या रिपोर्टिंग हुई क्या लिखा ततकालीन ग्रहमंत्री बूटा सिंग जी ने हिंदू और मुसलिम निताओं के साथ बात करके समच्या का समाधान निकल गया आपके अखबारों में चप गया लेकिन ततकालीन संक्या देख्ष बाबा साब द ज्यादा खतर नाते हैं किताब लिखी है अच्छे ये ने अब आगे बढ़ रहे हैं आपकी कुर्सी अभी तक वहीं रहेगी आप आईए अंदर भार थोड़ा पानी पीजे वापस टूडियो वापस अंदर है चलिए आगे बढ़ते हैं अख़डा में दुशन नागर किता हैं आईएंगस मोंन जबस क Parrug करनी आपकी करनी रहा में आगे अंदरे शल्दका का कर ऱली तकी करता हैं बढ़ते हैं आके हैं आपकी क्रस्टी दोचिक सकते हैं अगर आईएंगस ये टारा समस्र सथस्से पष्श्बादयों पॉ़च्पल धियुば раскrewफलों तक बーニए झाल